जोज स्किल्स के पिछले विडियो में IAS दीपक रावत जी की कहानी से सक्सेस लेसन्स सीखने के बाद on popular demand आज हम लाए हैं यही personality lessons from IAS सुरुष्टी जयन्त देशमुक इन होने 20 साल की उमर में 1st attempt में ही UPSC CSE में 5th rank हासल करी थी आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी सुरुष्टी जी के fan हैं तो comments में जोज टाइप करके अपनी excitement जरूर ज़ता हैं चलिए हम सब सुरुष्टी जी से एक IAS जैसी impressive personality बनाना सीखते हैं step number one proper planning and prioritization क्या पता है शुष्टी जी ने अपनी engineering college की पढ़ाई के साथ UPSC की preparation की और तो और उनके college के final exams की just 14 days बाद UPSC prelims थी यह सब manage करने का एक ही तरीका है which is proper planning जो बताया है उन्होंने इस video में अपने दिन को control करना बहत ज़रूर है you know first of all just find out की आपका time जाता का है many a times we don't know time just flies went to the class, given the test, khadam खाना खाया, थोड़ा entertainment किया और इस दन ऐसा मत होने बेजे just control your day, find out की every single day what's happening in my day हर दिन का पेक तर्गेट बनाएं की इस दिन मुझे यह करना है रात को तुब आप उस टागेट पे एक छोड़ा टिक लगाएंगे न तो लगीगा आज का दिन अच्छे से पढ़ाएंगे है and that will boost your confidence as an I.S. officer हम बहुत से personal or professional responsibilities साथ में लेकर चलते हैं ऐसे में एक hectic schedule manage करने की की है proper planning शुष्टी जी ने इसके लिए एक और tip suggest की है which is कि हम सोने से पहले 15 minutes अपने next day की planning के लिए दे so that we wake up with a clear direction अब planning तो हो गई इसके बाद आते है strategy make your own strategy सुष्टी जी ये एक piece of advice में बहुत strongly belief करती है एक चीज है कि you have to have your own strategy आपको अपकी खुद की strategy बनानी पड़े है हम क्या करते हैं सोचते हैं ये इनका है जैसे आप आज मुझे सुनने आये हैं आप मुझे सकते हैं कुछ चीजे बस strategy आपकी खुद की बनेगी ऐसा क्यूँ? क्यूँकि हम सब के backgrounds different है हम कहीं से आते हैं हमारे परिवार different है हमारे educational backgrounds different है हमारी सोच अलग है हम कोई subject पढ़ते हैं किसी को history अच्छा लगता है किसी को quality पसंद आता है तो इन सब चीजों में आपकी जो strategy बनेगी वो आपकी खुद की होगी और वही आपको selection दिलाएगी और इसलिए डरना नहीं है अपनी खुद की strategy आपको बनानी है आप मुझे सुन सकते हैं घर जाकर किसी और की टॉपर के वीडियो सुन सकते हैं मैं भी देखती थी पर उन सब में से आपको जो भी कुछ अच्छा लगता है वही आपको follow करना है खुद का कुछ लगता है वह करना है पर अपनी strategy आपको खुद बनानी है हम सभी के unique traits और qualities होते हैं एक IAS officer कोई ना कोई नई problem solve भी कर रहे होते हैं ऐसे में to have a mind of our own यानि खुद की abilities से unique solution निकाल पाना is very important पर unfortunately आज की social media जमाने में हम सब किसी ना किसी को blindly follow करने की होड में लग जाते हैं इससे बचने का तरीका भी है हमारे next point पर point number 3 walk with balance सुष्टी जी के पापा एक engineer और मा एक school teacher है वो अपनी family में पहली member है जिन्होंने civil services की line pursue करी और उन्होंने अपनी preparation घर बैठे भुपाल से ही करी घर में कोई guidance ना होने की कमी पूरी करी उन्होंने internet से जी हाँ शुष्टी जी ने अपनी preparation के लिए किसी coaching से जादा rely करा internet पर और वो आज भी इसकी एक बड़ी believer है कि हमें सिर्फ कोई बड़े शहर या बड़ी कोचिंग जाने की जरूरत नहीं है तुप्राक UPSC जो skills भी इस ideology में पूरी belief करता है और घर बैठे हम सभी expert से world class skills सीख सकते हैं बस एक app से पस शुष्टी जी हमें एक चीज के बारे में वांड करती हैं वो है internet और social media की distractions यहीं पर हमें एक internet के use पर balance maintain करने की जरूरत है फिर चाहे हम अपनी preparation कर रहे हों या एक बड़ी I.S. officer भी क्योना बन चुके हों internet की noise से दूर रहें जरूरत पड़े तो exam time या important days पर शुष्टी जी की तरह ही social media quit भी कर दें but keep your focus intact focus से आगे बढ़ने की साथ जरूरी है ये next step stay calm and positive I.S. रुष्टी जी अकसर एक बहुत ही practical tip देती है वो ये कि हमें कभी ये नहीं सोचना कि हमारी competition लाख हो UPSC candidates से है क्योंकि इन में से तो बहुत ही कम number of candidates हैं जो seriously preparation करते हैं तो कभी ये सोच कि pressure और self-doubt में ना आए she also advises कि हम खुद को भी positive लोगों से surround करें discouraging लोगों की ना सुने और yoga और meditation का साहरा लें to stay calm and focused As an I.S. officer जब हम लाखो लोगों को surf करते हैं तब हम panic करना या negative रहना afford नहीं कर सकते We need to have a calm and positive personality चलिए, comments में I can do it type करके या fellow aspirants को all the best wish करके इस positivity को spread करते हैं इससे आता है last but not the least step Believe in yourself कि अपने आप पर belief रखना है यह journey लंबी है थोड़ी एक साल पूरा exam ले लेता है उसके पहले आप एकार देर साल से पहले से prepare करते हैं वो हो जाता है उसके पहले कभी सोच रहे हो तो उतना time हो जाता है तो journey लंबी है तो उस पूरी journey में आपको अपने आपको हर दिन ये convince करना You have to convince yourself every single day that I will be able to make it regardless of where I come from regardless of what I study regardless of how much percentage I used to score in my school days or college days You have to convince yourself every single day that yes I will make it Life में कुछ भी achieve करने के लिए सबसे पहले तो जरूरी ये है कि हम खुद में belief करें I can do it attitude रखें और challenges से ना डरे As Trishti जी सेज challenges are meant to be challenged इनसे डरे नहीं इनसे लडे We hope आपको शुष्टी जी की इन qualities से inspiration जरूर मिली होगी If yes, तो लाइक बटन जरूर दबाएं So that हमें motivation मिले to make more such videos अगर आप भी एक IAS aspirant हैं तो कॉमें जरूर बताएं कि जोर स्किल्स के साथ आप और कै सीखना चाहते हैं और अपने fellow IAS aspirant दोस्तों से ये शेर भी करें Keep learning with जोर स्किल्स साथ मैं आइस बन भी जाओं तो मुझे इंगलिस साथ नहीं बूल पाऊंगा मेरा नाम तबरे सालम और मैं बिहार से बिलॉंग करता हूं मैंने जोगी मेरा एजुकेशन ने बिहार से हंदी मेडिया में मेले प्राफ की और लाश्ट रेम मैंने अपना डिजेशन कंप्रेट किया परजन्टे मैं दिल्ली में रडाओं और यूपीशी का प्रिप्रेशन कर दाओं प्रब्लयम जो सबसे प्रण होता है कि आप करते हैं तो क्या होता है कि अगर आप रस्त पोचता है और यह तो आप दो उसके पर जनकारी आपको होता जो मैंने जिस श्किल के बारे मैं सुना और जास अंप असे इंस्टॉल भी किया था और मैंने उसकी puisquी से मैंने उसे जाना और इंलिम्स स्टींट इंग्लिश कार्स कर दिया कि ऐले लिए तो तुरा बेशी एक पोर्स है, ऩॉपन करना पड़ता है उसके बाद होखार। उसके बाद legitim करना पड़ता है। और या और आपको डैटिस करना terce करना पड़ता है। तो उसके बाद अपका एक जो कोर्स होता है, वो पाता है। ने वोस को दाओ एक में किसी से भी कोई भी परसंद में मुझे से इंगलिपेट कर सोथा है। मुझे कोई इस्व नहीं है। So, JOS's skill ने काफी हिल्प किया मेरी communication skill को improve करने में So, that's why today I am here. So, first of all, I would like to thank JOS's skill, who really helped me a lot to improve my communication skill. Thank you, JOS. And finally, I would like to say, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Thank you.